नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है कि आप बेहतर, शानदार और जबरदस्त होंगे। तो md classes के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे हम लोग लाइव हो चुके हैं। RAILWAY ALP और टेक्नीशियन 2022 के एग्जाम को लेके बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग ड्राइंग में आज का टॉपिक जो है यूनिट और मेजरमेंट का सेकेंड लेवल है, यानी आज थोड़ा एडवांस लेवल है जिसकी डिमांड आप लोग किए हुए थे। तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो आज के क्लास में मेरे दोस्त, मेरे साथी हैं भैया प्यारे हिंद लल्ला और बिल्कुल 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 भैया प्रिया है, खेमू है। तो सारे सारे लोगों का स्वागत है भैया। पूरे जोश और पूरी ऊर्जा के साथ आज की क्लास को बिल्कुल उस वहां तक ले जाइए जहां तक आप ले जाना चाहते हैं। संगीता जी बिल्कुल, तो शुरू करते हैं भैया मोहित, बिल्कुल बिल्कुल सभी लोगों को वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। और आपके सामने ये पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। पूछा है ऊष्माधारिता की एसआई यूनिट क्या होगी, हीट कैपेसिटी की एसआई यूनिट क्या होगी। पहले क्वेश्चन के साथ आपका स्वागत है भैया, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग थैनोज, बिल्कुल हाँ भैया प्यारे हिंद, बिल्कुल एकदम सर मेरा नाम ले लो। अरे भैया लल्ला तुम तो एकदम, तुम्हारा नाम कौन नहीं जानता, प्यारे हिंद लल्ला बहुत बढ़िया नाम हो जाएगा जी। तो चलिए दोस्तों इस क्वेश्चन का क्या जवाब होगा, हीट कैपेसिटी। हीट कैपेसिटी को हम कहते हैं भैया, अगर कोई आपसे पूछे कि ऊष्माधारिता क्या है तो देखिएगा ऊष्माधारिता के बारे में अगर आपसे कोई पूछे हीट कैपेसिटी के बारे में तो कैसे आप जानेंगे। हाँ, तो हीट कैपेसिटी कैसे निकाली जाती है, तो निकाली जाती है ऊष्मा की मात्रा एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा, एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को हम क्या कहते हैं, ऊष्माधारिता कहते हैं। तो ऊष्मा का मात्रक हो जाता है जूल और हाँ, तापमान का मात्रक हो जाता है सेकंड। तो जूल पर तापमान का मात्रक हो जाता है सेंटीग्रेड, तो इसका मात्रक हो जाएगा जूल प्रति सेंटीग्रेड, जूल प्रति सेंटीग्रेड या जूल प्रति केल्विन, जूल प्रति सेंटीग्रेड या जूल प्रति केल्विन, जूल प्रति सेंटीग्रेड या जूल प्रति केल्विन, जूल प्रति सेंटीग्रेड या जूल प्रति केल्विन। ओके बिल्कुल, तो जिन लोगों ने बी ऑप्शन चुना है डेविल्स, बिल्कुल भैया हंसराज, मीना जी, प्रसन्नजीत, मोहित, बिल्कुल जबरदस्त तरीके से आप लोगों ने। चलिए शुरू करें। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, पराध्वनि चाल मापने के लिए कौन सी इकाई प्रयुक्त की जाती है, कौन सी इकाई प्रयुक्त की जाती है, बिल्कुल बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। बहुत आसान सा है, आप ध्यान से देखेंगे तो ये भूकंप मापने के लिए, भूकंप मापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, मैक।
तो चलिएगा दोस्त, तो यहाँ पे लिखा है पराध्वनि चाल मापने के लिए प्रयुक्त इकाई क्या है, तो इसमें आपको याद रखना है रिक्टर तो भूकंप के लिए, मैक जो होता है आप जानते हैं मिसाइल हो गया या आपके लिए कोई रॉकेट हो गया, इसके वेग को नापने के लिए हम मैक संख्या का इस्तेमाल करते हैं। हर्ट्ज हम आवृत्ति मापने के लिए करते हैं, फ्रीक्वेंसी मेजर, हाँ फ्रीक्वेंसी को मेजर करने के लिए। और पराध्वनि चाल मापने के लिए हम लोग कौन किसका इस्तेमाल करते हैं, नॉट का इस्तेमाल कर, पराध्वनि चाल, बिल्कुल। तो याद रखिएगा पराध्वनि चाल मापने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं, नॉट का। मैक ऐसे निकालते हैं, अगर मैक नंबर निकालना है ना तो मैक नंबर निकालने के लिए नीचे 330 लिख दीजिए और ऊपर किसी भी वस्तु का वेग लिख दीजिए। जैसे अगर किसी का चाल दे दिया है 990 मीटर पर सेकेंड, तो आप ऊपर 990 मीटर पर सेकेंड लिखिए, नीचे 330 लिखिए, डायरेक्ट काट दीजिए, मैक नंबर थ्री आ जाएगा। तो बहुत आसान तरीके से सवालों को किया जा सकता है। बिल्कुल भैया, बिल्कुल लल्ला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को करिए। और ये क्वेश्चन आपसे पूछा है उष्मा संवाहकता गुणांक का आयाम, यानी कि बीमा पूछा है आपसे कि बीमा क्या होगी। आपको फार्मूला नहीं पता होगा, मैं एक बार फार्मूला आपके सामने लिखता हूं, आप लोग करिएगा। तो उष्मा हाँ के बराबर होता है Q upon A into delta T. ये देख लीजिए, ऊपर उष्मा है, नीचे तापमान है, और इसके साथ ये क्वेश्चन करिएगा। बिल्कुल एक ऊपर एक और मात्रक है डी, ये पूरा इसका हाँ जैसे जूल, अगर Q का मात्रक, Q मतलब क्या है, हीट है, A मतलब एरिया, T मतलब तापमान, D मतलब दूरी है, तो यहाँ पे हो जाएगा joule into metre upon metre square into delta T का क्या हो जाएगा, केल्विन। तो मीटर से मीटर कट जाएगा, जूल का बीमा क्या होगा, ऊर्जा की बीमा कल सभी लोगों ने रटा था, याद है ना, M L square T minus two. ऊर्जा की बीमा सभी लोग याद किए थे कल, अगर आज भूल गए तो बिल्कुल भैया कल का पढ़ाया लिखाया व्यर्थ। बल की बीमा क्या होती है, एक एल के ऊपर से कम कर दो पावर को, M L T minus two, ऐसे लिख सकते हो। तो भैया यहाँ पे देखो नीचे आपके पास एक एल है और यहाँ पे एक आपके पास केल्विन, टेम्परेचर का क्या होता है भैया, थीटा होता है या के आप लिख सकते हैं, इस हिसाब से आप क्वेश्चन को कर सकते हैं। तो यहाँ पे के है, ठीक है, अब इसको कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आपके पास क्या आ गया, एम आ गया, एल नीचे से एक ऊपर चला गया तो एल बचा, और एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे Q मतलब ऊर्जा है तो इसका हो गया M L square T minus two, इसका बचा L, area का आपके पास हो गया L स्क्वायर, और डेल्टा टी मतलब तापमान का हो गया K। अब इसका सॉल्व करके बताइए क्या होगा। बिल्कुल अब इसको आराम से करिए, यहाँ पे एल स्क्वायर से एल स्क्वायर काट दीजिए, आपके पास एम बचा, टी माइनस टू बचा, एम बचा, एल बचा, टी माइनस टू बचा और के माइनस वन बचा। ये अगर कहीं दिख रहा हो M L T minus two, अच्छा एक और बात यहाँ पे, हाँ बिल्कुल के माइनस वन कहीं तो दिख ही नहीं रहा है बेटा, ये इसका यही बीमा आएगा, ओके। या तो यहाँ पे देखो माइनस वन है एल के ऊपर, ये नहीं होगा, माइनस टू ये भी नहीं होगा, माइनस वन ये भी नहीं होगा, तो यहाँ पे टी के ऊपर माइनस टू, यानी यहाँ पे ऑप्शन थोड़ा बन सकता था, यहाँ पे संभावना थी, ठीक है। थोड़ा सा चेंज हो गया है, बीमा लिखने में और टाइप करने में थोड़ा मेहनत लगता है, ठीक है, बिल्कुल सर, हाँ बिल्कुल। चलिए अब आवाज आ गई होगी, ठीक ना, बिल्कुल। यहाँ पे क्या कह रहा है, एसआई पद्धति में मात्रकों की संख्या कितनी है, सात, और सातों के नाम आपने पढ़े होंगे, लेंथ लंबाई पढ़ा होगा, दूसरा टाइम पढ़ा होगा, मास पढ़ा होगा, टेम्परेचर पढ़ा होगा, इसके अलावा आपने क्या पढ़ा होगा, इलेक्ट्रिक करंट पढ़ा होगा, आपने अमाउंट ऑफ सब्सटेंस पदार्थ की मात्रा पढ़ी होगी, और लास्ट में आपने ल्यूमिनस इंटेंसिटी पढ़ी होगी। ये सात मात्रक आपने पढ़े होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा संबंध सही है, सबसे ज्यादा बड़ा मात्रक कौन सा है, निम्नलिखित में से कौन सा संबंध सही है बताइए। इसमें से खगोलीय मात्रक क्या प्रकाश वर्ष से बड़ा, बड़ा है या प्रकाश वर्ष क्या पारसेक से बड़ा है, इसको आराम से देख के बताइए। आप जानते दूरी का सबसे बड़ा मात्रक अगर आपको पता हो तो यह क्वेश्चन हो जाएगा। दूरी का सबसे बड़ा मात्रक अगर किसी को यह पता है तो यह क्वेश्चन वो कर लेगा। दूरी का सबसे बड़ा मात्रक, लार्जेस्ट यूनिट ऑफ लेंथ, दूरी का सबसे डिस्टेंस, दूरी का सबसे बड़ा मात्रक क्या होगा? सीधी सी बात है, दूरी का सबसे बड़ा मात्रक होता है पारसेक। क्लियर सी बात है, बिल्कुल। तो यहाँ पे देखिएगा, चलिए इस क्वेश्चन को देखिएगा, यहाँ पे ध्यान से अगर आप समझे तो खगोलीय मात्रक, यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे खगोलीय मात्रक से बड़ा प्रकाश वर्ष को बना रहा है, खगोलीय मात्रक से बड़ा प्रकाश वर्ष को बना रहा है, यह गलत हो जाएगा जिन लोगों ने सी को चुना है। अगर आप यहाँ पे देखिएगा प्रकाश वर्ष से बड़ा क्या होता है, पारसेक होता है, और बिल्कुल प्रकाश वर्ष से बड़ा खगोलीय मात्रक होता है। तो आप जानते हैं एक पारसेक बराबर कितना होता है, तो एक पारसेक बराबर आपका होता है तीन दशमलव छह दो छह लाइट ईयर। क्लियर है ना? और एक लाइट ईयर बराबर कितना होता है, nine point four six into ten to the power fifteen metre. अगर किलोमीटर में लिखते हैं तो यही डिस्टेंस हो जाती है ten to the power twelve kilometre. ठीक है, बिल्कुल। चलिए तो ये बनेगा। यहां पर पूछा है कि निम्न में से कौन सी राशि फंडामेंटल क्वांटिटी नहीं है, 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 आप चुन के बताइएगा। कौन सी राशि फंडामेंटल क्वांटिटी नहीं है, चुन के बताइएगा। बिल्कुल डिंपल परिहार एकदम आइए, स्वागत है। पूजा बताइए क्या बनेगा इसका। अब आप बताएँ, विद्युत धारा है, बिल्कुल है। पदार्थ की मात्रा मात्रक होता है मोल, इसका एम्पियर। द्रव्यमान मास किलोग्राम होता है, आयतन मीटर क्यूब है, ये नहीं है, ये नहीं है। इसका सही आंसर डी चुना जाएगा। इसका सही आंसर क्या होगा, डी। बिल्कुल एकदम जबरदस्त भैया, बिल्कुल बेहतर जवाब दिया है आप लोगों ने, यानी आज भी एक्यूरेसी अच्छा जा रही है। इसमें से कौन सी मूल राशि है, सात मूल राशियाँ हैं ना, उस मूल राशियों में से कौन सी मूल राशि है, बिल्कुल आपको बताना है इसमें से कौन सी मूल राशि है। ये आपके लिए क्वेश्चन नंबर सातवां है, बताइए कौन सी मूल राशि है। त्वरण, घनत्व, वेग और ज्योति तीव्रता, सभी लोग एक बार में कर दीजिए। ल्यूमिनस इंटेंसिटी, इसका मात्रा क्या होता है, कैंडेला होता है, बिल्कुल। और आप जानते हैं वेग व्युत्पन्न राशि है, मीटर पर सेकेंड इसकी यूनिट होती है, बीमा एल टी माइनस वन होता है, इसकी भी बीमा याद कर लीजिएगा। त्वरण का मीटर अपान सेकेंड स्क्वायर होता है, बीमा एल टी माइनस टू होता है। घनत्व का मात्रक होता है एम के एस मात्रक, किलोग्राम मीटर पर क्यूब, बीमा होता है एम एल माइनस थ्री, या आप लिख सकते हैं ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ये दोनों इसी के मात्रक हैं। बिल्कुल पूछा है अगला क्वेश्चन यानी आठवां क्वेश्चन, अंतरराष्ट्रीय स्तर पर मान्य एसआई का संक्षिप्त रूप है।
अंतरराष्ट्रीय स्तर पर आपसे क्या पूछा हुआ है, अंतरराष्ट्रीय स्तर पर मान्य एसआई का संक्षिप्त रूप क्या है? आपसे कह रहा है हाँ, systematic international unit, systematic international SI unit का फुल फॉर्म बताइए। एसआई यूनिट का फुल फॉर्म क्या होगा? ये थोड़ा सा इसमें भी हमको कन, हाँ थोड़ा सा कंफ्यूजन लग रहा है क्योंकि मात्रक मिल नहीं रहा है। आपको याद रखिएगा एसआई यूनिट का जो फुल फॉर्म होता है international, international unit of system, international unit of system होता है। इंटरनेशनल यूनिट ऑफ सिस्टम क्या होता है? इंटरनेशनल यूनिट ऑफ सिस्टम, बिल्कुल ये होता है एसआई यूनिट का मात्रक। इंटरनेशनल, पूजा क्या होगा राजकिशोर जी? बिल्कुल हाँ बिल्कुल, क्या होगा? इंटरनेशनल यूनिट ऑफ सिस्टम, ये इसका पूरा फुल फॉर्म है, ठीक है, पूरा फुल फॉर्म ये है। एसआई को इंटरनेशनल सिस्टम बोलते हैं, ठीक है, लेकिन इसका फुल फॉर्म यही है, इसमें सही नहीं दिया है, ठीक है। मूल मात्रक का, हाँ यहां पे एक पूछा है कि जो फंडामेंटल क्वांटिटी है वो किस पर निर्भर करती है, थोड़ा बताइएगा। Fundamental unit depend upon, fundamental unit depend upon किस पे डिपेंड करती है? निर्भर करता है, निर्भर नहीं करता है, निश्चित रूप से नहीं कहा जा सकता, क्या होगा? बहुत तगड़ा क्वेश्चन है भाई, किसी पे निर्भर नहीं करता है। मूल राशि के बारे में आपने पढ़ा होगा, ये स्वतंत्र होती हैं। मूल राशियां कैसी होती हैं? स्वतंत्र होती हैं, किसी पर निर्भर नहीं होती है, किसी दूसरे राशि पर निर्भर नहीं होती है, किसी दूसरे राशि पर निर्भर नहीं होती हैं। तो बिल्कुल ये स्वतंत्र होती हैं और किसी दूसरे राशि पर निर्भर नहीं होती हैं, ये ध्यान दीजिएगा। और आवृत्ति का एसआई मात्रक आपसे पूछा है, आवृत्ति का हर्ट्ज, कुलाम, पास्कल और फैराडे, चार मात्रक में एसआई मात्रक आवृत्ति का पूछा है। What is the SI unit of frequency? Frequency आप जानते हैं number of cycle in one second, number of cycle in one second. तो क्या हो जाएगा? फ्रीक्वेंसी का मात्रक हो जाएगा पर सेकेंड, या इसको क्या बोलेंगे? हर्ट्ज बोलेंगे, या तो पर सेकेंड बोलेंगे या तो हर्ट्ज बोलेंगे। क्लियर है? यही बोलेंगे। और हाँ बिल्कुल, एक सेकेंड में कंपन की संख्या, एक सेकेंड में कंपन की संख्या, एक सेकंड में कंपन की संख्या क्या होती है? बिल्कुल एक सेकंड में कंपन की संख्या यही है। ओके, हाँ बिल्कुल। और दूसरी बात याद रखिएगा, इसका सही मात्रक तो हर्ट्ज है और आप चुन चुके हैं, लेकिन कुलाम किसका चार्ज का है? आवेश का है, आवेश का है। और बिल्कुल पास्कल किसका है? दाब का है, प्रेशर का है, प्रेशर का है। और फैराडे आवेश का यह भी होता है या फैरेड संधारित्र का होता है। मोनो मनोज जी बिल्कुल। एक और सवाल दे रहा हूं, इसका जवाब दीजिएगा। नैनो, एक नैनो का मतलब क्या है? एक नैनो का मतलब आपको बताना है। बिल्कुल सरपंच महोदय जल्दी बताइए, दूसरे का बड़ी चिंता है। अच्छा अच्छा, अपने मित्र को खोज रहे हैं भैया, खेमचंद्र कहाँ चला गया? देखो ये होती है यूनिटी, पूरी यूनिटी के साथ क्लास किया जाता है। हाँ, रहेंगे तो तुम्हारे साथ, जिएंगे तो तुम्हारे साथ, आज जाएंगे तो तुम्हारे साथ। फैराडे, हाँ बिल्कुल। थैनोज, हाँ भैया। पूजा जी क्या होगा? मनोज बताइए क्या होगा भाई? पूछा है नैनो का मतलब क्या होता है? तो एक नैनोमीटर का मतलब होता है दस की घात माइनस नौ मीटर। ये आसान क्वेश्चन है। एक माइक्रोमीटर पूछ लेता है तो आप कहते हैं सर दस की घात माइनस छह मीटर। एक एंगस्ट्राम पूछ लेता है तो आप कहते हैं सर दस की घात माइनस दस मीटर। अब आप सुनिएगा, इसके अलावा आपसे अगर हम सिंपल सा एरिया के बारे में पूछ लें, जैसे एक सेंटीमीटर स्क्वायर बराबर क्या होगा, तो दस की घात माइनस चार मीटर स्क्वायर। एक सेंटीमीटर क्यूब क्या होगा, तो दस की घात माइनस छह मीटर क्यूब। और ये जो होता है एक सेंटीमीटर क्यूब एक मिलीलीटर के बराबर होता है, बहुत ही काम की चीज है। एक डेसीमीटर क्यूब बराबर क्या होता है, तो एक लीटर होता है। और एक मीटर क्यूब बराबर क्या होता है, तो एक हजार लीटर होता है। यूनिट को एकदम ध्यान से दिमाग में बैठाए रखिएगा। माइक्रो किसके बराबर होता है, अभी हमने बताया माइक्रो, बिल्कुल विद इन सेकेंड जवाब आए साहेब, बिल्कुल आइए, मजा आएगा आपको। पूछा है माइक्रो किसके बराबर है, तो देखिएगा अगर एक मीटर में पूछेगा तो दस की घात हाँ प्लस छह माइक्रोमीटर, लेकिन अगर एक माइक्रो बराबर पूछेगा तो दस की घात माइनस छह मीटर। अगर माइक्रो पूछ दिया है तो पावर माइनस में होगा, क्या होगा, पावर माइनस में। अगर वही एक मीटर में कितना माइक्रो पूछता तो दस की घात प्लस छह होता। बहुत बारीक अंतर था बिल्कुल। एक बार थोड़ा दबा के लाइक करिएगा, दबा के लाइक करने का मतलब देख लीजिए, लाइक बहुत देर से बढ़ा नहीं, इसका मतलब कुछ लाइक में समस्या आ गई है। थोड़ा देख लीजिए, चेक करके देखिए लाइक हो रहा है कि नहीं। यूट्यूब में अक्सर ये सब प्रॉब्लम आती है, आप थोड़ा चेक करके बताइए कि प्रॉब्लम है कि नहीं। सर बीटेक हुई है इस बार, एकदम तोड़ोगे यार।
जो टेक्निकल बैकग्राउंड के बच्चे होते हैं उनसे टकराने वाले लोग जो होते हैं उनको सोचना पड़ता है, क्योंकि भैया ये एक रात में पूरा सेमेस्टर निकालते हैं। बिल्कुल, क्या है भाई, एक पीको किसके बराबर होता है? पक्का दस की घात माइनस बारह। सभी लोग प्लस बारह की माइनस बारह, सभी लोग एक बार बता दे। दस की घात, एक पीको पूछा है, अगर एक पिकोमीटर पूछेगा तो आप क्या कहेंगे? दस की घात माइनस बारह मीटर। अगर एक मीटर में कितना पीको, तो दस की घात बारह पिकोमीटर। उल्टा देखिएगा, एक फर्मी बराबर क्या होगा? एक फर्मी बराबर दस की घात माइनस पंद्रह मीटर, या एक मीटर बराबर दस की घात पंद्रह फर्मी। तो ये सारी चीजें आपको बिल्कुल याद रखनी है, ये सारी चीजें आपको बिल्कुल याद रखनी है। तो यहाँ पे एक पीको किसके बराबर होता है? तो दस की घात माइनस बारह के बराबर होता है, ठीक है। तो ये छोटे यूनिट है, जैसे एंगस्ट्राम हमेशा ए के ऊपर जीरो दे देता है। डेविल्स कह रहे हैं मैं तो बीटेक छोड़ आया हूं, कोई दिक्कत नहीं, तोड़ोगे तुम भी, क्या होगा इसका? एंगस्ट्राम दस की घात माइनस दस। क्वेश्चन ज्यादा है, थोड़ा तेजी से चलेंगे दोस्त। बिल्कुल सत्रह क्वेश्चन पार कर चुके हैं। प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? अगर हम प्रकाश वर्ष के बारे में आपसे पूछें किसका मात्रक है, आप बताएं। लाइट ईयर। आप लोगों को समझा के बताना पड़ता है, वैसे समझदार हैं लेकिन पूरी बात ना बताओ, आप लोग जानते हैं कि टीचर कौन सा कैसा है, क्योंकि प्रकाश वर्ष एक वर्ष में चली गई दूरी है, एक वर्ष में प्रकाश द्वारा तय की गई दूरी है, प्रकाश द्वारा तय की गई दूरी। अब ये बहुत अच्छा पॉइंट मैंने लिखा है, अगर आप इसको समझे। एक वर्ष का मतलब टाइम हो गया, एक साल में कितना टाइम होता है तो तीन सौ पैंसठ दिन, साठ, तीन सौ पैंसठ दिन में कितने घंटे, चौबीस घंटे, और एक घंटे में साठ मिनट, साठ मिनट में साठ सेकंड। तो ये टाइम हो गया और ये चाल हो गया, तीन गुणे दस की घात आठ, दोनों को गुणा कर लेना, आंसर आ जाएगा। यानी आप जानते हैं दूरी बराबर क्या होता है, टाइम गुणे चाल यानी स्पीड, दोनों को गुणा कर लेना स्पीड को, तो आ जाएगा nine point four six into ten to the power fifteen. अक्सर आपने रटा तो है लेकिन कैसे निकाला जाता है नहीं जानते हैं, इसको आराम से जान जाइएगा किसका मात्रक है। बिल्कुल बिल्कुल, एक वर्ष में प्रकाश के द्वारा चली गई दूरी। अब यहां से क्वेश्चन थोड़ा दूसरे रूप में जा रहा है। ल्यूमेन का एसआई मात्रक क्या है? चार मात्रक हैं, आपसे पूछा है ल्यूमेन का एसआई मात्रक क्या है। टेस्ला है, हेनरी है, वेबर है। आप जानते हैं हेनरी किसका मात्रक होता है? हेनरी, हेनरी आपको पता है ये, हाँ, स्वप्रेरक, अगर हम बोले सेल्फ इंडक्टेंस या म्यूचुअल इंडक्टेंस, पढ़ा होगा ना, सेल्फ इंडक्टेंस, स्वप्रेरकत्व या अन्योन्य प्रेरकत्व, म्यूचुअल इंडक्टेंस, अन्योन्य। तो स्वप्रेरकत्व या अन्योन्य प्रेरकत्व का मात्रक क्या है? हेनरी। टेस्ला किसका मात्रक है? कोई बताए, इसका सही जवाब सी है, ज्योति फ्लक्स, बिल्कुल। ल्यूमिनस इंटेंसिटी होता है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी होता है। आप बताएँ वेबर किसका मात्रक है? फ्लक्स का मात्रक है। चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक क्या होता है? वेबर होता है। चुंबकीय फ्लक्स का, मैग्नेटिक फ्लक्स का मात्रक होता है। मैग्नेटिक फ्लक्स की यूनिट क्या होती है? वेबर होती है। फाई से डिनोट करते हैं इसको। टेस्ला आपका चुंबकीय क्षेत्र है, मैग्नेटिक फील्ड है, रट जाना, मैग्नेटिक फील्ड है। जितने मात्रक बता रहे हैं इसी में से एग्जाम में टकराएँगे, बिल्कुल। हाँ भैया लल्ला, आपकी वापसी एकदम हमेशा खुश करने वाली ही होती है, बिल्कुल। आइए, स्वागत है सरकार। हाँ भैया बारिया महोदय, बिल्कुल। सरपंच महोदय, राजकुमार डेविल्स एकदम तोड़ दिए, समझ में आया? कोई कंफ्यूजन हो तो पूछ लेना। टेस्ला निम्नलिखित में से किसका मात्रक अभी बता रहे थे, और याद रखिएगा टेस्ला जिसका मात्रक है ना, उसी का मात्रक दूसरा भी है, उसको हम लोग कहते हैं न्यूटन प्रति एम्पियर प्रति मीटर, या इसी का एक तीसरा मात्रक है वेबर पर मीटर स्क्वायर, और इसी का एक चौथा मात्रक है गास। ये सब एक ही के मात्रक है। अगर किसी को नाम पता हो तो बताए, क्या नाम है इसका? मैग्नेटिक फील्ड, चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र, इसी का ये मात्रक है, मैग्नेटिक फील्ड का मात्रक है, यानी ए ऑप्शन आपका सही होगा। बहुत बढ़िया संतोष जी, पूजा, अजीत, लल्ला मेरे डेविल, सर, सरपंच जी, बिल्कुल एकदम सही, जबरदस्त। कॉन्सेप्ट ऐसे क्लियर होना चाहिए और तभी किसी टीचर को पढ़ाने में मजा आता है जब एक तरफ से सही जवाब आते हैं। बिल्कुल, जहां पे हमको ट्विस्ट कराना होगा मैं कराऊंगा। बल युग्म का एसआई मात्रक क्या है? आया है तगड़ा, ये देखें कौन बताता है। बल युग्म, टार्क, टार्क पूछा है, हॉस्पिटल से ले रहा हूं क्लास। क्या हो गया भैया प्रकाश मीना जी, या हॉस्पिटल में डॉक्टर बन गए, क्या हो गया बताइए? तबीयत तबीयत खराब तो नहीं है? बीटेक छोड़ दिए हैं सर इस बार गवर्नमेंट से। अच्छा बहुत बढ़िया।
एएलपी तो सपना होता है, एकदम जुनून होता है बच्चों के खूनों में दौड़ता है, रगों में दौड़ने लगा है। अब एक लंबा यात्रा करना है इसके साथ हम लोगों को। बलयुग्म का एसआई मात्रक, टार्क का एसआई मात्रक क्या है? संतोष मीना जी, पक्का न्यूटन प्रति मीटर या सी ऑप्शन, सभी बी पे जाएंगे, गलत हो गए सब। एक क्वेश्चन सभी का गलत हो गया। टाउ बराबर F into D, newton into metre होता है, न्यूटन मीटर को जूल कहते हैं, बिल्कुल। इसका सही ऑप्शन सी होगा, इसका सही ऑप्शन क्या होगा? सी, बिल्कुल, हाँ बिल्कुल। तो ये होगा इसका सही ऑप्शन। और आप जानते हैं टार्क यानी बल आघूर्ण या बल युग्म, इसके अलावा वर्क, इसके अलावा एनर्जी, इन तीनों के मात्रक सेम है, इन तीनों के मात्रक सेम है मेरे दोस्त, इन तीनों के मात्रक सेम है। पृष्ठ तनाव का एसआई मात्रक, पृष्ठ तनाव के कारण पानी की बूंदें गोल होती हैं, वर्षा की बूंदें गोल होती है, परमाणु गोल है, पृथ्वी गोल है, सूरज गोल है, तारा गोल है। कोई भी चीज अपनी आकृति को गोल क्यों रखना चाहती है? क्योंकि गोले का पृष्ठ तनाव सबसे कम होता है। तो सबसे कम पृष्ठ तनाव है। आप बताइए भैया मनोज जी क्या कह रहे हैं? हाँ बिल्कुल। तो इसका फार्मूला देखो, गलत हो गया कुछ लोगों का। सरफेस टेंशन यानी पृष्ठ तनाव का फार्मूला क्या होता है मेरे भाई? तो पृष्ठ तनाव का मतलब एक गोला और इस पर लगने वाला फोर्स यानी एफ अपान एल। तो यहां पे होता है सरफेस टेंशन बराबर होता है फोर्स अपान लंबाई न्यूटन प्रति metre. Option number A, option number B, sorry क्या होगा? Option number B. भैया एएलपी आने का अनुमान जो भी है, लेकिन एएलपी के लिए एक लड़ाई लड़नी है। एक दिन कैंपेन होने वाला है पूरा एकदम जबरदस्त तरीके से। एग्जाम तो लेके रहेंगे जो भी होगा। आप लोगों ने ग्रुप डी जैसे एग्जाम कराए थे वैसे ये भी कराना है। चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक क्या बनेगा? फ्लक्स पूछा है, चुंबकीय क्षेत्र नहीं पूछा है। फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स, मैग्नेटिक फ्लक्स का मतलब हो गया ना चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या, चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या। और ये क्या होती है? अदिश राशि होती है, number of magnetic field lines, चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या कितना होता है भैया? फ्लक्स को किससे डिनोट करते हैं? फ्लक्स को डिनोट करते हैं फाई से, और इसका मात्रक क्या होता है? वेबर होता है, वेबर।
आप जानते हैं फाई बराबर होता है बी इंटू ए। एसआई मात्रक क्या होगा? न्यूटन प्रति एम्पियर प्रति मीटर, और यहाँ पे मीटर स्क्वायर है तो मीटर से मीटर कट गया। न्यूटन मीटर पर एम्पियर किसका मात्रक है? तो चुंबकीय फ्लक्स का। ये दोनों एक ही के मात्रक है। और न्यूटन एम्पियर पर मीटर किसका मात्रक है? तो यह बी चुंबकीय क्षेत्र का। अंतर देख लीजिएगा, एएलपी है बिल्कुल। एक क्वेश्चन ऐसा फेंकेगा कि आधा, हाँ सर आपका नाम क्या है? मेरा नाम अभिषेक है भाई, बिल्कुल आप जहां देख रहे हैं वहीं पे लिखा मिलेगा आपको। आइए, और चैनल जो है md classes, जो लगभग तेरह लाख लोगों के भरोसे और विश्वास का चैनल है, तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो एक बार बिल्कुल, अगर आपको चीजें पसंद आ रही हो तो बिल्कुल तहे दिल से लाइक कीजिए। ये आपका अपना प्लेटफॉर्म है। पानी का घनत्व तो होता है, आप जानते हैं, पूछा है पानी का घनत्व क्या होता है, और ये भी पता है ना कि पानी का घनत्व जो होता है, एक तापमान आता है चार डिग्री सेंटीग्रेड, चार डिग्री सेंटीग्रेड पता है ना आप लोगों को। पानी का घनत्व अगर डेंसिटी की बात करें तो पानी का घनत्व चार डिग्री सेंटीग्रेड पर ज्यादा होता है और आयतन चार डिग्री सेंटीग्रेड पर क्या होता है, सबसे कम होता है। तो आयतन सबसे कम होता है और घनत्व तो सबसे ज्यादा होता है। ये आप ग्राफ तो पढ़ लेंगे बिल्कुल। क्यों भैया प्यारे हिंद लल्ला ए एकदम सही। लल्ला का तो हमको नहीं लगता आज तक कोई क्वेश्चन गलत हुआ होगा। क्यों लल्ला, कहां से इतना पढ़े लिखे हो यार? डेंसिटी मैक्सिमम होगी और वॉल्यूम मिनिमम होगा, ठीक है बिल्कुल। नहीं बढ़िया बात है, पढ़ाई लिखाई तो जरूरी है। निम्न में से कौन सा संबंध गलत है? आयतन का मात्रक मीटर क्यूब होता है, तो इसकी बीमा क्या होगी? एल क्यूब। मिलाते रहिए। बल का, हाँ बल का क्या होता है? Newton, kilogram metre upon second square, तो इसकी बीमा क्या होगी? M L T minus two. और वेग की बीमा क्या होती है? मीटर पर सेकेंड, तो इसकी बीमा क्या होगी? एल टी माइनस वन। और घनत्व का क्या होता है? ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, तो इसकी बीमा होती है एम एल माइनस थ्री। इस तीनों में से ढूंढिए और करिए। बिल्कुल यहां पे ये गलत है, देखिए घनत्व वाला गलत है, यहां पे सही आंसर क्या बनेगा? डी। इनमें से कौन सा संबंध गलत है? बिल्कुल भैया संतोष जी, सरपंच जी आप डी चुनिए। राहुल जी बिल्कुल भैया, रोशन गुप्ता एकदम हैट तो आपका एकदम प्यारा सा लग रहा है। प्यारे हिंद भाई लल्ला बताइए, राजकिशोर जी डी बिल्कुल एकदम सही चुनेंगे, इसको लिख लिख के करेंगे।
इसको लिख लिख के करेंगे बिल्कुल बढ़िया जाएगा। पूछा है निम्नलिखित में से कौन सी भौतिक राशि बीमाहीन है? ठीक है, बिल्कुल। संडे को मैराथन है दोपहर 12 बजे से, बिल्कुल। और संडे के मैराथन में हम लोग प्रैक्टिस सेट हल करेंगे। ये मात्रा का चैप्टर आज समाप्त हो जाएगा। अगली क्लास जब होगी तो उस क्लास में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, उस क्लास में हम लोग डिवाइस के बारे में पढ़ने वाले हैं, कौन बेहतर डिवाइस है, कौन शानदार सी डिवाइस है। फिर हम लोग इंजीनियरिंग ड्राइंग के टॉपिक को उठाएँगे। बिल्कुल, ये मात्रक पढ़ना बीच में जरूरी था। तो पूछा है कौन सी भौतिक राशि बीमाहीन है, आप बताइए। ग्रुप डी का रिजल्ट कब आएगा? मुझे तो पूरा उम्मीद है भैया जनवरी में आ जाएगा, लेकिन अब क्या कहें, बाकी बजरंग बली जाने। एक बार आप लोग बिल्कुल, एक बार आप लोग चिरंजीवी सर से भी पूछ लीजिएगा, मतलब सत्यम सर से भी पूछ लीजिएगा एक बार आप लोग, बिल्कुल हाँ एकदम। अच्छा ध्यान नहीं दिए थे तभी ए लगा रहे थे। हाँ, प्लांक नियतांक, प्लांक नियतांक भैया E is directly proportional to nu होता है और ई बराबर एच इंटू न्यू, ये प्लांक नियतांक है एच। प्लांक नियतांक, किसी मेरे शेर को इसका मान पता है तो बता दे। छह दशमलव छह तीन गुणे दस की घात माइनस चौंतीस जूल इंटू सेकेंड। तो ये प्लांक नियतांक है, किसका मात्रक है? ऊर्जा का। ई मतलब ऊर्जा, ई मतलब क्या होगा दोस्त? ऊर्जा होगा, बिल्कुल ऊर्जा का मात्रक है, एनर्जी का मात्रक है, जूल इंटू, एक मिनट एक मिनट, ऊर्जा नहीं होगा वो। अच्छा, प्लांक नियतांक की बीमा किसके समान है? सॉरी, ऊर्जा के समान नहीं है, बल के समान नहीं है, रेखीय संवेग, रेखीय संवेग का मतलब हो गया किलोग्राम मीटर अपन सेकेंड, मात्रक मिला लेते हैं, इसका जूल है, ए, हाँ बिल्कुल, kilogram metre square upon second square, और सेकंड से गुणा कर लो, सेकंड से सेकंड कट गया, कोणीय संवेग के ही होगा। बिल्कुल सही बात था भाई आपका, ठीक है, बिल्कुल angular momentum devils are you, बिल्कुल आर यू राइट बेटा, बिल्कुल। चलिए क्वेश्चन की कमी नहीं है, क्वेश्चन नंबर 27 पे हम लोग हैं, क्वेश्चन नंबर 27, बताइए इसका सही जवाब, तब तक हम पानी पी लें। अच्छा अच्छा ला, हाँ बिल्कुल, सभी लोग एक बार सेशन को शेयर करें, आवश्यकता पड़ती है अगर आप अपनी क्लास को, आपने बहुत डिमांड की थी तो ये क्लास आया है, ठीक ना। बिल्कुल बताइए, यदि हम बल, वेग और समय के मात्रक को एफ वी टी से चुने तब द्रव्यमान की बीमा होगी। द्रव्यमान की बीमा एक एक करके चेक करते हैं। एफ वी टी ये लिखा है ना, इसकी, इसकी बीमा क्या होती है? देखो एफ वी टी को चुनते हैं, थोड़ा चेक करो कैसे चेक करते हैं। एफ का मतलब kilogram metre upon second square और आयत, वेग का मीटर पर सेकेंड और समय का क्या होता है सेकेंड। तो यहां सेकेंड से सेकेंड कटेगा। पूछा है द्रव्यमान की बीमा, तो यहां से तो नहीं होने वाली, ये गलत हो गया। दूसरा देख लेते हैं, एफ वी टी के ऊपर माइनस वन है तो सेकेंड नीचे आ जाएगा तो भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। तीसरा देख लेते हैं एम वी माइनस टी, ये थोड़ा सा लग रहा है, इसको देखते हैं। तो एफ का बीमा कितना है भाई, बल का मात्रा क्या होता है kilogram metre upon second square. आयतन इनवर्स है, मतलब आयतन कह रहे हैं, वेग का उल्टा कर दो तो ऊपर चला गया सेकेंड और नीचे चला गया मीटर, और बाद में टाइम है यानी यहां पे भी एक सेकेंड है, तो सेकंड दो बार है, सेकंड से सेकंड, मीटर से मीटर, बचा क्या किलोग्राम, यानी ऑप्शन नंबर सी। ध्यान से समझ लीजिएगा, समझ में अगर आ गया हो तो सी सही है, बिल्कुल क्लियर। या एक बार और बताएं लल्ला, एक बार और बताएं या क्लियर है? बाकी लोग बताएं, समझ में आया, कोई दिक्कत तो नहीं? आगे चले, फिर से देख लीजिए एक बार। F V minus one T, F का मतलब बल, kilogram metre upon second, M L, हाँ सेकंड का स्क्वायर। वेग उल्टा है ना, तो वेग का मीटर पर सेकंड होता है, उल्टा कर दोगे तो सेकंड अपान मीटर, और समय का सेकंड, यहां से काट दो, सेकंड से दो बार सेकंड है कट गया, मीटर से कट गया, क्या बचा केवल और केवल किलोग्राम। ठीक है, बिल्कुल क्लियर, बिल्कुल। पूछा है एसआई इकाइयों में ऊर्जा तथा कार्य की इकाई क्या होती है? एसआई में बताओ, सभी लोग बताएं क्या होगी। क्या पूछा है, इकाइयों में ऊर्जा तथा कार्य की इकाई क्या होती है? वाट तो हम लोग जानते हैं ना, वाट मतलब पावर की यूनिट है, जूल पर सेकेंड ये तो पावर की यूनिट होती है, जूल एनर्जी की यूनिट है और यही वर्क की यूनिट है। आप बताएं सही आंसर क्या होगा। किलोवाट भी किसका यूनिट है? ये भी पावर की यूनिट है। अर्ग ऊर्जा की सीजीएस यूनिट है, ऊर्जा की सीजीएस यूनिट है, क्या बनेगा यहाँ पे? बी। <laughs> लाजवाब तरीके से जवाब ये भी आया है और बिल्कुल सही है। इसका सही जवाब क्या है? बी। अच्छा, ऊर्जा का सीजीएस यूनिट क्या होता है? ऊर्जा का जो सीजीएस यूनिट है, सीजीएस यूनिट आप बताएं तो आप जानते हैं ना अर्ग होता है, लेकिन एक अर्ग बराबर क्या होता है? ग्राम सेंटीमीटर का स्क्वायर अपान सेकंड का स्क्वायर। ये अर्ग होता है, ये अर्ग होता है, है कि नहीं? ग्राम सेंटीमीटर का स्क्वायर अपान हाँ। पीडीएफ जो है, पीडीएफ जो है आपको md classes के ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पे शाम को मिल जाएगा। md classes ऑफिशियल, बिल्कुल अर्ग, हाँ ठीक है, बिल्कुल भैया। शाह को, हाँ विशेषण क्या नाम था आपका? अच्छा विभीषण नाम से हैं आप, बिल्कुल। चलिए ठीक है। md classes का एक ऑफिशियल एप्लीकेशन है दोस्तों, एक बात आपसे बता दूं, md classes का ऑफिशियल एप्लीकेशन आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करेंगे तो उस पर बहुत सारी फ्री क्लासेज हैं, बहुत सारे नोट्स फ्री में हैं, वहाँ पे एग्जाम के नोटिफिकेशन है, बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे आपको मिलती रहेंगी। ठीक है, आप कोई पेड कोर्स लेने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन जो लोग नहीं लिए हैं अभी तक md classes का एप्लीकेशन पे नहीं गए, एक बार जाइए। अगर आप रेलवे की तैयारी कर रहे हैं तो आप भारत के सबसे बेहतर चैनल पे हैं, सबसे विश्वसनीय चैनल पे हैं, सबसे ज्यादा भरोसेमंद चैनल पे हैं। तो एक बार सारे मेरे दोस्त, सारे मित्र जो नए हैं वो बिल्कुल md classes ऑफिशियल का एप्लीकेशन जरूर प्ले स्टोर से डाउनलोड करेंगे। याद रहे md classes ऑफिशियल नाम का एप्लीकेशन है, ठीक है। दूसरी बात, md classes ऑफिशियल के नाम से हमारा इंस्टाग्राम चैनल भी है, आप वहां भी हमसे जुड़ सकते हैं। तो बहुत सारी जानकारी, बहुत सारे इंफॉर्मेशन हम लोग वहां से भी प्राप्त कर सकते हैं। और दूसरी बात, वहां से हम लोग के बेहद करीब रहते हैं आप, बहुत बार लाइव आते हैं, हम लोग के जीवन में क्या चल रहा है, तो वहां से सुख दुख के साथी होते हैं आप, तो वो भी बिल्कुल। आइए चलते हैं, प्रतिबल का मात्रक और बीमा क्या है? स्ट्रेस क्या होता है? स्ट्रेस, प्रतिबल, तो आप जानते हैं प्रतिबल का मात्रक और बीमा क्या होता है। तो प्रतिबल का मात्रक और बीमा होता है फोर्स अपान एरिया। फोर्स का मतलब होता है न्यूटन और नीचे होता है मीटर स्क्वायर। तो क्या हो जाएगा प्रतिबल का मात्रक और बीमा क्या हो जाएगा? तो न्यूटन अपान मीटर स्क्वायर, यही पास्कल होता है। और ये किसकी बीमा होती है? ये दाब की बीमा होती है, प्रेशर की बीमा होती है। अगर पढ़ा है आपने तो बिल्कुल यही होगा। केमिस्ट्री और बायोलॉजी का सेट कब होगा? बिल्कुल होगा, टीयर वन के लिए होता है, ये तो बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग है, लेकिन उसकी भी क्लास होगी बिल्कुल। श्यानता की इकाई क्या है? श्यानता की एसआई इकाई आपको बतानी है। थोड़ा एक बार जोश के साथ आप भी ऊर्जा देंगे, बिल्कुल जवाब दीजिएगा। श्यानता की एसआई मात्रा क्या है? श्यानता ईटा से दर्शाते हैं और आप जानते हैं यह द्रव की द्रव की दो परत के मध्य घर्षण है। श्यानता क्या है? तो द्रव की दो परत के मध्य घर्षण है। और श्यानता के बारे में आपको याद रखना है, ईटा से दर्शाते हैं और इसका मात्रक newton second, newton into second के साथ साथ आपका मीटर स्क्वायर होता है, newton second per metre square, ठीक है, newton second per metre square इसका क्या होता है? मात्रक होता है। ठीक है बेटा, तो चलिए इसका सही जवाब आपको चुनना है। पास्कल आपका दाब का मात्रक है, ठीक ना, और यहाँ पे जो हाँ पॉइज करके आपको एक मात्रक मिलेगा, वो आपका मात्रक जो होता है श्यानता का होता है। वैसे आपको बेहतर मात्रक ये मिलेगा, ये मात्रक याद रखिएगा, newton second upon metre square. शहद में जिसका घनत्व तो ज्यादा होता है वहां पे श्यानता ज्यादा, जैसे शहद में घर्षण ज्यादा होगा, पानी में घर्षण कम होगा। बिल्कुल भैया लल्ला, बिल्कुल। कैलोरी किसका मात्रक है? कैलोरी, ये कल क्वेश्चन आया था, आज गलत नहीं होना चाहिए, बहुत आसान ही आसान सवाल है ये, ध्यान से देखिए। कैलोरी, ध्वनि का, ध्वनि का मात्रक क्या हो सकता है? तो ध्वनि से याद रखिएगा, अगर पूछता है ध्वनि की तीव्रता, तो ध्वनि की तीव्रता का मात्रक होता है डेसिबल। ध्वनि की फ्रीक्वेंसी पूछता है तो ध्वनि की फ्रीक्वेंसी का मात्रक होता है हर्ट्ज, ठीक है। अगर पूछता है आयाम का, तो ध्वनि के आयाम का मात्रक होता है मीटर। तरंगदैर्ध्य पूछता है तो आप जानते हैं एंगस्ट्राम होता है या माइक्रान होता है। दाब का मात्रक न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है, आज ही आपने पढ़ा। यहां पे किसका मात्रक है? क्योंकि पावर का मात्रक तो वाट होता है। सही जवाब यहां पे डी ऑप्शन है। बहुत बढ़िया लल्ला, हाँ विशेषण जी बिल्कुल। सर जी सिलेबस पढ़ लिया हूं तो क्या टेक्निकल का फिर से पढ़ना पड़ेगा? एक बार रिवीजन मार लो, काफी है। क्वेश्चन की प्रैक्टिस जितना बेहतर करेंगे उतना बढ़िया है। विद्युत ऊर्जा की इकाई क्या होती है? विद्युत ऊर्जा की इकाई आपको बतानी है। विद्युत ऊर्जा यानी आप जानते हैं एच, ए, हाँ हीट से डिनोट करते हैं हम लोग विद्युत ऊर्जा को। एच बराबर क्या होता है? वी आई टी, या एच बराबर क्या होता है? I square R into T, या एच बराबर क्या होता है? V square upon R into T.
ये तीन मात्रक है आपके लिए, ये फार्मूले हैं। मात्रक क्या होता है विद्युत ऊर्जा का, तो आप जानते हैं किलोवाट घंटा, जिसको हम लोग यूनिट के नाम से भी जानते हैं। एक किलोवाट घंटा में तीन दशमलव छह गुणे दस की घात छह जूल होता है। तो यहाँ पे सही जवाब जो है आपका बी ऑप्शन है। बहुत बढ़िया, लाजवाब भैया, एकदम जबरदस्त। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है प्रतिदीप्त का मात्रक क्या होता है? प्रतिदीप्त, हाँ ल्यूम, हाँ बिल्कुल, फोटान आप जानते हैं ये तो कण होते हैं, लक्स कैंडला तो ज्योति तीव्रता का है, ल्यूमेन और लक्स आपके पास दो ऑप्शन है, आप बताएँ क्या होगा। चलिए बताइए क्या होगा। लक्स, प्रतिदीप्त का मात्रक, प्रतिदीप्त का मात्रक ल्यूमेन या लक्स। ज्यादा ऑप्शन आपका ल्यूमेन पे है और लक्स दोनों पे है, दोनों पे टक्कर है। एक बात याद रखिएगा, लक्स बराबर होता है एक ल्यूमेन पर मीटर स्क्वायर, ठीक ना, लक्स बराबर ल्यूमेन पर मीटर स्क्वायर भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे प्रतिदीप्ति क्या है, ल्यूमेन है। इनमें से कौन सी व्युत्पन्न राशि है? व्युत्पन्न राशि जो मूल राशि पर निर्भर हो, ये क्या होती है? मूल राशि पर निर्भर होती है, ये मूल राशि पर निर्भर होती है। कौन सी है? मीटर नहीं, सेकेंड नहीं, किलोग्राम, मूल राशि पर निर्भर व्युत्पन्न राशि इसमें से कौन सी है? हमें तो तीनों जो हैं वो तीनों के तीनों क्या लग रहे हैं? ये तीनों मूल राशियाँ ही लग रहे हैं, ये तो मूल राशियाँ हैं, ये स्वतंत्र होती है, यह किसी दूसरे राशि पर निर्भर नहीं होती है। इसका सही जवाब डी होगा, इनमें से कोई नहीं। पूछा है, देखिए 40 क्वेश्चन करने की हम लोग के पास क्षमता होती है, बहुत तेजी से पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ पूरा दम लगा के पढ़ते हैं हम लोग। नैनोमीटर, मैनोमीटर का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? आप जानते हैं, जैसे बैरोमीटर का प्रयोग दाब के लिए किया जाता है। बैरोमीटर का किसके लिए? वायुमंडल का दाब, वायुमंडल का क्या निकालने के लिए? दाब के लिए। ऐसे ही आप जानते हैं बैरोमीटर हो गया, ऐसे ही हाइड्रोमीटर सापेक्षिक घनत्व के लिए, हाइग्रोमीटर आर्द्रता के लिए, हाइग्रोमीटर किसके लिए किया जाता है? आर्द्रता के लिए। तो मैनोमीटर किसके लिए किया जाएगा? तो यह भी एक तरह से आयतन के लिए, जो आप ध्यान से देख के बताएँ, इसमें ए ऑप्शन ही होगा। मैनोमीटर भी दाब के लिए ही किया जाता है, ठीक है, बिल्कुल। मैनोमीटर भी किसके लिए किया जाता है? दाब के लिए ये भी किया जाता है। वेंचुरी मीटर अगर पूछ ले वेंचुरी मीटर का उपयोग किसके लिए करते हैं, तो इसके लिए द्रव के प्रवाह के वेग के लिए, द्रव के प्रवाह के लिए, बिल्कुल। यहां पे देखिएगा पांच और क्वेश्चन है। यंग प्रत्यास्था गुणांक की इकाई क्या है? ये अगर आप बता दिए तो हम मान जाएंगे कि कल का टॉपिक आप पूरी तरह से याद किए हुए हैं। गर्मी तो आप लोगों के सीने में ज्यादा है, आप लोगों के खून में ज्यादा है, और यही तेवर हमें चाहिए भी, बिल्कुल है कि नहीं? बिल्कुल तेवर वाले लोग ही पसंद है। तो यंग प्रत्यास्था गुणांक की इकाई, आप यंग प्रत्यास्था गुणांक जानते हैं, स्ट्रेस अपान स्ट्रेन, प्रतिबल अपान विकृति, और प्रतिबल होता है फोर्स अपान एरिया, लंबाई में वृद्धि, न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर अपान, यहाँ पे विकृति का कोई मात्रक ही नहीं है तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर यानी pascal is the unit of Young modulus, pascal is the unit of Young modulus. और बिल्कुल एकदम आपको गरूर तोड़ना है तो ये 36 क्वेश्चन हो चुके हैं, seven thirty six, thirty five, thirty six हो चुका है। विकास यादव जी पीडीएफ जो है md classes के ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। सीजीएस की सीजी, हाँ, आवेश की सीजीएस पद्धति में इकाई का क्या नाम? ईएमयू नहीं होगा, ईएसयू होगा, ये बी ऑप्शन होगा, आप जानते हैं। कुलाम तो एसआई है, कुलाम एसआई है, सीजीएस पूछा है तो ईएसयू होता है। कुलाम एसआई है, ये सीजीएस होगा। क्यूरी एक यूनिट है, क्यूरी। बेकुरेल अगर पूछा जाता है रेडियोधर्मिता की खोज किसने की थी, रेडियोधर्मिता की खोज, तो रेडियोधर्मिता की खोज का श्रेय जाता है बेकुरेल को। और ऐसे ही क्यूरी, मैडम मैरी क्यूरी के नाम पे रेडियम और थोरियम के खोज की बात आती है, रेडियम और थोरियम के खोज की, तो यहां पे सही जवाब रेडियो एक्टिविटी है। और आप जानते हैं जैसे यज्ञ बीमर आपने पढ़ा होगा ना, यज्ञ बीमर, तो गामा किरण के खोजकर्ता कौन थे? बेकुरेल थे। और ऐसे ही एक्स के खोजकर्ता रॉन्टजन थे। ऐसे ही पराबैंगनी किरण के खोजकर्ता कोई बताए? पराबैंगनी किरण के रीटर थे। ऐसे ही दृश्य किरण के खोजकर्ता कौन है? तो न्यूटन है। ऐसे रेडियो तरंग के खोजकर्ता कौन है? तो रेडियो तरंग के खोजकर्ता मार्कोनी है, मार्कोनी। सूक्ष्म तरंग के खोजकर्ता कौन है? हर्ट्ज है। सूक्ष्म तरंग के खोजकर्ता हर्ट्ज है। और अवरक्त तरंग के खोजकर्ता कौन है? तो अवरक्त तरंग के खोजकर्ता हर्शेल है। तो यज्ञ बीमर का कॉन्सेप्ट याद रखिएगा, सारे के खोजकर्ता आपको याद रखिएगा। बिल्कुल भैया सचिन जी आइए महाराज। हाँ, तो ये सारे खोजकर्ता एक साथ क्लियर। पूछा है आरपीएम को किसके द्वारा मापा जाता है? बैरोमीटर से तो दाब मापा जाता है वो, हाइग्रोमीटर से तो घनत्व नापा जाता है। दो ऑप्शन तो हट गया, दो ऑप्शन है, आप बताएं। चलिए दो ऑप्शन हट गया है, दो ऑप्शन आप बताएं क्या? डी स्ट्रेबोस्कोप से। हाँ बिल्कुल यही आपको स्टेथोस्कोप नहीं है, ये स्ट्रेबोस्कोप है। और ये दो ऑप्शन है भैया, एनेमोमीटर और स्ट्रेबोस्कोप। अच्छा अच्छा, बहुत बढ़िया, विशाल सर की क्लास तो ऐसे ही शानदार होती है। ठीक है, चलिए यहाँ पे डी ऑप्शन, ठीक है, बहुत बढ़िया। अगर हम आगे चले, पूछा है कि किसी तारे की दूरी को मापने की यूनिट क्या है? तारे की दूरी को कैसे नापेंगे भैया, कितना दूर है? कूलाम से तो आवेश नापा जाता है, एम्पियर से तो धारा नापी जाती है। दो हट गया, दो बच गया, दो हट गया, दो बच गया। प्रकाश दूरी या नाटिकल मील, नाटिकल मील से तो समुद्री दूरी नापी जाती है। मील समुद्री दूरी किससे नापी जाती है? नाटिकल मील से। एक ही ऑप्शन बचा है, प्रकाश वर्ष। एक एक क्वेश्चन को कॉन्सेप्ट हर एक ऑप्शन के साथ क्लियर किया हूं भैया। लगभग 100 क्वेश्चन से ऊपर के पॉइंट आपको एक घंटे में मिले हैं। और इतना ज्यादा मोहब्बत और इतना ज्यादा स्नेह के लिए मैं अभिषेक md classes के तरफ से आप लोगों का बहुत सारा स्वागत करता हूं। और बताना ये चाहता हूं कि भैया अगर रेलवे में असिस्टेंट लोको पायलट आपका सपना है तो आपके लिए विश्वसनीय चैनल है, भरोसेमंद चैनल है जो सत्यम सर के द्वारा ऑपरेट होता है। और आपसे मैं कहना भी चाहता हूं, अगर आप चैनल पे नए हैं तो md classes का ऑफिशियल एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कीजिएगा। बिल्कुल पूरी तरह से पूरी एनर्जी के साथ बने रहिएगा हमारे साथ। अगर आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी तो बिल्कुल एक प्यारा सा कमेंट दे के जाइएगा। बिल्कुल कल फिर इसी समय पर दोपहर 11 बजे ये आर हाँ railway ALP की क्लास, बिल्कुल आप जानते हैं कि इस क्लास में हम लोग किस बुक का सॉल्यूशन करते हैं। तो बिल्कुल आप जानते हैं इसमें हम लोग प्लेटफॉर्म के बेसिक साइंस इंजीनियरिंग ड्राइंग के बुक का सॉल्यूशन और इसी के क्वेश्चन को लेके आते हैं, जहां से सबसे बेहतर सिलेक्शन हुआ था। तो सभी दोस्तों को बहुत सारा धन्यवाद, सचिन जी को, लल्ला जी को, बिल्कुल राहुल को, सभी को। आप मस्त रहें, जबरदस्त रहें, दोबारा मुलाकात होगी। धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू सो मच।